हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 physics NCERT में chapter-7 चल रहा है, जिसमें आज का टॉपिक है चोक कुंडली। सबसे पहले बात यहां पर समझना है कि क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है चोक कुंडली का सिद्धांत क्या है, धारा नियंत्रण हेतु इसका उपयोग कैसे किया जाता है समझाना है, चोक कुंडली में बहने वाली धारा को बाटहीन धारा क्यों कहा जाता है। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन कैसे भी पूछे, आज यदि इस वीडियो को आप लोग देख लेते हैं तो ये गारंटेड कहता हूं कि चोक कुंडली आप कभी नहीं भूल पाएंगे। बस आपको इसे अंत तक देखना और थोड़ा सा समझना है। ठीक है, समझते टाइम पे इतना ध्यान रखें कि आपका ध्यान केवल फोकस होना चाहिए सुनने में और देखने में। ठीक है, शुरू करते हैं। चोक कुंडली क्या है? तो प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में धारा के मान को नियंत्रित करने के लिए अति निम्न प्रतिरोध तथा उच्च प्रेरकत्व की एक कुंडली उपयोग में लाते हैं। इससे परिपथ में अति न्यून ऊर्जा क्षय होती है। इस कुंडली को चोक कुंडली कहते हैं। कुल मिलाकर के चोक कुंडली का काम क्या है? तो धारा के मान को नियंत्रित करना। चोक कुंडली का काम क्या है प्यारे बच्चों? धारा के मान को नियंत्रित करना। यानी धारा का मान यदि उच्च है, धारा की प्रबलता अधिक है, और यदि ट्यूबलाइट में या मरकरी लैंप में तेजी से धारा बहेगी तो प्यारे बच्चों जो ट्यूबलाइट है वो फ्यूज हो सकता है, मरकरी जो है फ्यूज हो सकता है। इसलिए उसके साथ श्रेणी क्रम में चोक कुंडली लगा दी जाती है, जिससे धारा को नियंत्रित करता है और उपकरण सुरक्षित रह जाता है। आपके घर में लगा ट्यूबलाइट या प्यारे बच्चों वीडियो शूटिंग के टाइम में आप देखते हैं मरकरी, या कि आप कहीं पर डेकोरेशन हो तो मरकरी देखेंगे, उस मरकरी में श्रेणी क्रम में चोक कुंडली लगाया जाता है। चोक कुंडली धारा के मान को नियंत्रित कर लेता है। सबसे बड़ी खासियत बात इसमें यह है कि इसमें जो ऊर्जा है वो क्षय नहीं होता, बहुत कम होता है। हालांकि आज तक ऐसा कोई उपकरण नहीं है जिसमें ऊर्जा क्षय शून्य हो। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ, चाहे वो ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में ही क्यों ना क्षय हो, वो तो होगा ही, क्योंकि कोई भी उपकरण होगा थोड़ा बहुत तो एनर्जी लेगा वो, चाहे हीट होकर के एनर्जी लॉस हो जाए तो कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस होता है, लेकिन ना के बराबर लॉस होता है। तो चोक कुंडली के माध्यम से, जो चोक कुंडली है प्यारे बच्चों, इसके माध्यम से हम उपकरणों को सुरक्षित बचा सकते हैं, क्योंकि ये जो धारा की प्रबलता को नियंत्रित करता है, लेकिन वो धारा को नियंत्रित करता तो है लेकिन धारा को नष्ट नहीं करता। इस कारण से इसका उपयोग अधिकतर है, है ना, अधिकतम रूप से इसका उपयोग हम कर रहे हैं।
ठीक है, क्लियर। तो परिभाषा समझ गए कि प्रत्यावर्ती धारा के मान को नियंत्रित करने के लिए हम निम्न प्रतिरोध, यानी प्रतिरोध बहुत कम है लेकिन प्रेरकत्व उच्च होना चाहिए, एक कुंडली का प्रयोग करते हैं जिससे परिपथ में अति न्यून ऊर्जा का क्षय होता है, जिस कुंडली को चोक कुंडली कहते हैं। ये तो परिभाषा हो गया और ये डायग्राम हो गया। चोक कुंडली कैसे बनाया जाता है प्यारे बच्चों, तो एक नरम लोहा लेते हैं और नरम लोहे में, नरम लोहे में हम क्या करते हैं, विद्युत रोधी मोटे तार, विद्युत रोधी मोटे तार को इस नरम लोहे पर लपेट देते हैं। यानी तांबा का तार होना चाहिए। विद्युत रोधी क्यों बोलते हैं, क्योंकि तांबे के तार के चारों ओर विद्युत रोधी पदार्थ लगा दी जाती है ताकि करंट बाहर ना हो सके ना। एक तार से दूसरे, जैसे हम कई फेरे लगाएंगे, जैसे फेरे होंगे तो ये जो फेरे जी टच हो जाएंगे प्यारे बच्चों, तो धारा तो भैया यहां से यहां चलने लगे, तो ऐसा ना होने पाए इस कारण से हम तार को विद्युत रोधी बना देते हैं। जैसे हमारे पास ये छोटा सा तार दिख रहा है, इसके अंदर प्यारे बच्चों मान लीजिए कॉपर है, एल्यूमिनियम है, कुछ भी है, लेकिन ये विद्युत रोधी दिख रहा होगा आपको। विद्युत रोधी है क्यों? क्योंकि उस, इसके ऊपर यहाँ पर लेप कर दिया जाता है प्लास्टिक का, ताकि प्यारे बच्चों इसका जो धारा है वो बाहर ना जाने लगे, यानी अचानक कहीं ना कहीं दूसरा तार आकर इससे लड़ ना जाए, क्योंकि यहाँ पर कई फेरे होते हैं, कई फेरे होते हैं, इसलिए इसे विद्युत रुद्ध तांबे का तार प्रयोग करते हैं। और नर्म लोहे के क्रोड में, नर्म लोहे के क्रोड में इसको लपेट देते हैं, फिर इसे प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में क्या कर देते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं। किस क्रम में जोड़ते हैं? श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। जैसे प्रत्यावर्ती धारा परिपथ है, यहाँ बल्ब लगा है और इसके श्रेणी क्रम में इसको हम चोक कुंडली को जोड़ देते हैं, जिससे ये जो बल्ब है ये क्षति होने से बच जाता है, ये बल्ब जो है वो क्षति होने से बच जाता है। ठीक, ये क्लियर हो गया। तो अब समझ गए चोक कुंडली है क्या। अब इसके सिद्धांत के बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं। तो यदि मैं सिद्धांत की बात करूं तो कुछ बुक में कुछ अलग मिलेगा, ठीक है, तो थोड़ा सा आप मेरे हिसाब से समझेंगे और लिखेंगे। सिद्धांत में क्या करना है प्यारे बच्चों, क्योंकि आपने समझा कि ये जिसका प्रतिरोध बहुत कम है लेकिन कुछ ना कुछ तो है, तो प्रतिरोध हम आर मान के चलते हैं और कुंडली का जो प्रेरकत्व तो कितना एल मान कर चलते हैं, तो माना मान के चलते हैं, माना, माना कुंडली का स्वप्रेरकत्व कितना है एल, व प्रतिरोध कितना मान के चले, प्रतिरोध आर है। और जब दो चीज हो जाए, आपका प्रेरकत्व हो जाए और प्रतिरोध हो जाए, तब प्यारे बच्चों परिपथ का होगा प्रतिबाधा। अब यहां पर तब परिपथ का, परिपथ का प्रतिबाधा, प्रतिबाधा बाधा ऐसे लिखिए, प्रतिबाधा, परिपथ का सॉरी प्रतिबाधा होगा क्या, क्योंकि दो चीज है ना, तो प्रतिबाधा हो सकता है। तो जब सिंगल आपका एल जुड़ा होता तो प्रतिघात होता, ठीक है, या कि सिंगल सी जुड़ा होता तो प्रतिघात होता है, लेकिन जब दो चीज जुड़ा होता है उसे प्रतिबाधा कहते हैं और प्रतिबाधा को जेड से दर्शाते हैं। ये आपका फार्मूला निकल कर आएगा R square plus X L square, ठीक है। एक्स एल का मान ओमेगा एल होता है, सबको पता है, R square plus omega L square, ठीक है। अब आप पढ़े होंगे प्यारे बच्चों इसके पहले एल आर परिपथ, उसमें ये जेड का मान आता है under root R square plus X L square, ठीक है, ये क्लियर होना चाहिए। अब चूंकि, चूंकि आपको पता है कि प्रतिरोध तो बहुत कम है और प्रेरकत्व तो उच्च है, तभी तो हम चोक कुंडली, हम चोक कुंडली को क्या मानकर चले हैं कि प्रतिरोध बहुत कम, प्रतिरोध बहुत कम, लेकिन एल का मान अधिकतम होना चाहिए। तो चूंकि, चूंकि एल का मान अधिकतम है, चूंकि एल का मान अधिकतम है, चूंकि एल का मान अधिकतम है, अधिकतम है, इसलिए, इसलिए एल यदि बढ़ेगा प्यारे बच्चों, एल यदि बढ़ेगा तो जेड का मान बढ़ेगा ऑलरेडी, इसलिए परिपथ का प्रतिबाधा, परिपथ का, परिपथ का प्रतिबाधा, इसलिए परिपथ का प्रतिबाधा क्या होगा, अधिक होगा। एल का मान अधिक होने से परिपथ का प्रतिबाधा भी अधिक होगा, और जब प्रतिबाधा अधिक होगा इस कारण से, इस कारण से, इस कारण से परिपथ में, परिपथ में बहने वाली धारा न्यूनतम होगी, और जब परिपथ में न्यूनतम होगी तो डेफिनेट है आपका जो भी उपकरण होगा वो क्षति होने से बच जाएगा, ठीक है, ये क्लियर हो गया। इस प्रकार इस सिद्धांत से कार्य करता है, ये इस सिद्धांत से कार्य करता है, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। तब यहां पर मैं यदि आपसे कहूं कि परिपथ का औसत शक्ति कितना हो जाएगा, तो आगे आपको लिखना है परिपथ का, परिपथ का औसत शक्ति, औसत शक्ति। आप बताओ औसत शक्ति का एक व्यंजक पढ़े होंगे आपने कि पी एवरेज बराबर होता है I R M S into V R M S into प्यारे बच्चों कॉस फाई, या V R M S I R M S cos phi, ये आपने पढ़ा है औसत शक्ति का फार्मूला। अब चूंकि यहां पर एक चीज आपको याद होना चाहिए कि प्यारे बच्चों जब हमारा जुड़ा होता है एल, यहां पर समझिएगा ये हमारा धारा है और वोल्टेज वी एल है, ये वी एल होता है, ठीक है, और ये हमारा धारा है और ये वी आर होता है। इसके बीच जो कलांतर होता है वो 90 डिग्री होता है। कितना डिग्री कलांतर होता है? 90 डिग्री। ये आपको याद रखना पड़ेगा कि कलांतर कितना डिग्री होता है, 90 डिग्री। तो यदि मैं कह दूं कि जो कोण है यानी कलांतर है वो कितना डिग्री है, 90 डिग्री, तब औसत शक्ति का मान भी कितना होगा, जीरो होगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं यदि आपसे कह दूं, थोड़ा लिखेंगे आप लोग, चूंकि जो आपका विद्युत वाहक बल है यानी जो आपका विभवांतर है और जो आपका धारा है उसके बीच कलांतर कितने डिग्री, 90 डिग्री। चूंकि विद्युत वाहक बल व धारा के बीच, धारा के बीच कलांतर 90 डिग्री होता है, ठीक, तब, तब आपका पी एवरेज कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, वी आर एम एस है ना into I R M S into cos 90 degree. और कॉस 90 का मान कितना होता है, कॉस 90 का मान बताओ, तो कॉस 90 का मान जीरो, यानी P average V R M S into I R M S into cos 90 का मान जीरो होता है। तो पी एवरेज बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी औसत शक्ति का मान निकल कर आया शून्य यानी जीरो। तो इससे ये सिद्ध होता है कि हमारा जो ऊर्जा है बिल्कुल क्षय नहीं होता। अतः हम यहाँ पर लिख सकते हैं, अतः ऊर्जा का, ऊर्जा का क्षय बिल्कुल नहीं होता, ठीक है, ठीक। लेकिन प्यारे बच्चों ये चीज़ मैंने तो लिख दिया, लेकिन आपको पता है कि कोई भी उपकरण होगा तो कुछ ना कुछ मात्रा में, कुछ ना कुछ मात्रा में ऊष्मीय ऊर्जा का अपव्यय करेगा, चाहे कोई भी उपकरण हो, चाहे वो कोई उपकरण हो। तो आप आगे लिख सकते हैं कि कुछ ना कुछ ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में अपव्यय होता है। इसलिए चोक कुंडली को जो है हम बनाते हैं तो उसमें तांबे के विद्युत रुद्ध मोटे तार को लेकर नर्म लोहे पर है ना लपेट कर बनाते हैं, ठीक। तो ये चीज हो गया प्यारे बच्चों इसका सिद्धांत। सिद्धांत में इतना ही लिखना है, आगे आप मत लिखें, इतना सिद्धांत लिखेंगे तो बराबर नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लें, इसके बाद हम बात करते हैं इसका उपयोग। इसका उपयोग भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। फिर बात करेंगे इसको बाटहीन धारा क्यों कहते हैं, ठीक। स्क्रीनशॉट ले लें, परिभाषा को ले लिए आप लोग। चलिए इसका आपको आगे देखना है, चित्र तो आप आसानी से बना ही लेंगे, ठीक है। वीडियो को पुश करके रोक लिया करें, है ना, और बेहतरीन ढंग से आप लोग इसका नोट डाउन कर लिया करें, नोट्स बना लिया करें। ये रहा आपका। इसके बाद हम बात करते हैं प्यारे बच्चों इसका उपयोग।
तो यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा हेडिंग डालेंगे उपयोग। उपयोग में बहुत कम लिखना है। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा उपयोग में, क्वेश्चन क्या कहा गया, चोक कुंडली का सिद्धांत क्या है, धारा नियंत्रण हेतु इसका उपयोग को समझाइए। तो धारा नियंत्रण के लिए प्यारे बच्चों इसका उपयोग करते हैं ताकि परिपथ में जो भी उपकरण है वो नष्ट होने से क्या हो जाए, बच जाए। ठीक है, तो आगे लिख सकते हैं, लिख सकते हैं आप प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में चोक कुंडली लगाकर, चोक कुंडली लगाकर, चोक कुंडली लगाकर, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में चोक कुंडली लगाकर प्रत्यावर्ती धारा के मान को, प्रत्यावर्ती धारा के मान को, प्रत्यावर्ती धारा के मान को नियंत्रित किया जा सकता है, नियंत्रित किया जाता है। क्या किया जाता है, नियंत्रित किया। प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में चोक कुंडली लगाकर प्रत्यावर्ती धारा के मान को नियंत्रित किया जाता है। ठीक, क्लियर हो गया। अब यहां पर एक और क्वेश्चन खड़ा होता है कि प्रत्यय चोक कुंडली में जो धारा बह रही होती है उसे बाटहीन धारा क्यों कहते हैं, बाटहीन धारा क्यों कहा जाता है, वाटहीन धारा। तो इसकी परिभाषा आपको लिखना है कि चोक कुंडली में बहने वाली धारा को वाटहीन धारा इसलिए कहते हैं क्योंकि कुंडली में विद्युत वाहक बल और धारा के मध्य 90 डिग्री कालांतर होने के कारण औसत शक्ति का मान शून्य होता है, और जब औसत शक्ति का मान शून्य होता है तो कुंडली में ऊर्जा का अपव्यय बिल्कुल नहीं होता, इसलिए इसे बाटहीन धारा कहते हैं। क्या बोलते हैं, बाटहीन धारा। ठीक, यदि क्वेश्चन पूछ दे कि चोक कुंडली को समझाइए, चोक कुंडली के में बहने वाली धारा को वाटहीन धारा क्यों कहते हैं, तो ये आप लोग इतना कर देंगे। ठीक है, अब छोटा वीडियो आज का प्यारे बच्चों आपको समझाने के लिए था कि आप लोग चोक कुंडली को समझें, चोक कुंडली किस प्रकार से काम करता है। बहुत सारे बच्चे कमेंट भी कर रहे थे सर चोक कुंडली बताइए, तो उम्मीद करता हूं कि आज आप लोग चोक कुंडली समझ गए होंगे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करें। हैंड रिटन नोट्स आपको कम प्राइस पर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं इसी प्रकार अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।